ये कितने पास हुए हैं और कितने दिन में ये रिजल्ट जारी किया देखिए हर्णा विद्दल शिक्षा बोड़ास बार्वी की सीने सेकेंडरे की रेगुलर हर्णा ओपर स्कूल और रिये पिरकी तीनों की ही आज जो है इसका परिणाम गोशित कर रहा है तीनों फेकल्टे पिचाससी दस्मलाव तीन एक रहा है और साथ में ही जो छातरों की पास प्रतिस्टा है वो 12 सिंदस्मलाव 15 दो है और जो छातरों की है वो 88.14 है यह वैदम और ग में कहेंगे तो उन्हों 5.62 प्रतिशत जो बेटियां है वो अधिक पास हुई है as compared to boys और ग्रामिन चेतर की पास प्रतिशता वो 86.1 एक साथ रही जबकि शहरी चेतर की यही 83.53 तीन रही है प्राइवेट जो विद्धाले हैं उन्होंने सरकारी विद्धालों के तुलना में बहतर प्रतिशन किया है उनकी पास प्रतिशत साथ 88.12 एक दो है और राजिकी विद्धालों की 83.12 तीन पांच रही है अगर हम बात करें जिलावर जो मैं कहूंगा इसमें जिला मेहंदरगर टॉप में आया है और नूजिला है वो सबसे इनिचले पाइदान पे रहा है जो स्वेम पाठी की दारती थे जो प्राइवेट केंडिट थे उनकी पास प्रतिशत साथ 65.32 तीन दो रही है और जो सीनिय सेकेंडरी के स्वेम पाठी थे उनमें 5600 बैतर परिशारती बैठे थ जिन में 3705 में उत्रण रहे तो अब मैं कहूंगा कि जो परिणाम है इसके बाद 20 दिन की अंदर अंदर वो पुनर जांच के लिए आविदन कर सकते हैं मैं आपको बताना चाहूंगा कि राष्टर शिक्षा निकी 2020 में हम बात करते हैं कि एक हेल्दी कॉम्पेटिशन रखने के लिए जो हम जिलावार या ओल स्टेट वाइस टॉपर्स की जो लिस्ट है सिभ्यसी के तर्ज पे इस साल हर्णा विद्धरले शिक्षा बोर्न ने अब राष्टर शिक्षा निकीत अपनाते वे जो इस बार हेल्दी कॉम्पेटिशन रखने के लिए टॉपर्स के लिस्ट हमने जारी नहीं कि अगर लास्ट लेट लगाएं कि एक्जामेनेशन के जो लास्ट एग्जामेनेशन दे था उसके हिसाब से गर हम लास्ट यह लगाएंगे तो दो तारिक को अंति परिक्षा हुए थी दो एपरिल को उसके बाद 29 अपरिक तर लगाए यहने रिकॉर्ड 27 दिन में हमने रिजर्ट गोच्षी कर दिया है यह अपने आप में बोर् देखेंगे तो इसके अंदर यह मान के चलिए कि यह जो रिजर्ट आया है इसके अंदर सबका यूगदान है सबसे पहले बोर्ड ने जब नकल रोग दे तो यह एक मैसेज गया अक्रोस दस्टेट कि अब पढ़ाने से ही रिजर्ट आएंगे जिसके वज़िक से सबने पढ़ाना शुरू किया फिर जो हमने क्वेश्चन नॉलेज बेस थे उसके जिए कोंपेटेंसी बेस क्वेश्च गुरूप से 2018 से लेकर उस साल 5,064 केस थे UMC के 2019 में 4,444 रहे अगर हम कोविट टाइम को छोड़ दे 2020-21 को तो 2022 में ये 3,521 केस थे और 2023 में जब अलफानिमरिक कोड लगा तो उसमें एकदम ड्रॉप आया जिसमें 1,741 केस थे और अब 2023 में मात्र 807 UMC केस थे तो अपने आप में ये प्रूर करता है कि नकल पर बहुत रोग लगी है बच्चों को सिक्षकों को सब एक मैसेज गया है कि पढ़ने से ही सफलता मिलेगी नकल की बूल पर नहीं मिल सकती इससे पहले अगर आप देखेंगे के रिजल्ट तो 2018 में हमने जैसे 21 दिन में फिर हमने 40 दिन में इस तरह से 2022 में अठावन दिन ने हमें सेकेंडरी का रिजल्ट दिया 2023 में 52 दिन में दिया था और इस पार 52 दिन से घटा कर हमने अपने ही रिकॉर्ड को बीट करते वे मात्र 27 दिन में रिजल्ट दिया कि निश्चित तोर पर भी डेट का मैं नहीं कहना चाहूंगा क्योंकि बहुत सारी चुनियोते हैं हमारे आगे अब एलेक्शन कमिशन जो है वह भी अपना कारे कर रहे हैं बहुत सारे टीचर्स की बिया लोज की ड्यूटी लग चुकी है एलेक्शन कमिशन से भी लेट रह नहीं देखिए हम 15 माई को हमेशा लेकर चलते हैं डेड्लाइन की और मैं समझता हूं कि 15 माई से पहले-पहले हम उस परिणाम को भी घोशित कर देखिए जितना हमारे होता है मान लीजिए कुछ रिजल्ट है आरे ली होते हैं यूटू इलिजिबिटी है कोई आवार्स की जो जैसे है तो अगर देखा जाये तो हमारा 300-500 बच्चों का इस तरह का रिजल्ट लाखों में जब बच्चे गैड़िट है टो चार्सों पान सो पार रिजल्ट हमेशा इस तरह से रुख जाता है तो जैसे-जैसे हमारे पास डैटा आते हैं एक्सक्रीशन आते हैं कि इस प्रपर तरीके से कंपाइल के एक बच्चे पर नजर रही है इतना ही नहीं हमने इवन जो पहले बहुत सारे केसे अनफैर मीन्स के होते थे जिनको हम रोग लेते थे इस बार हमने अनफैर मीन्स के केसे को भी एक एक को बैट कर तुरंट सुल जाया है और जो बच्चे एक्जम्ट किये गए थे उनकी अंसर शीट हमने तुरंट चेक ही गए और एक दूसानिमरिकल कोड आपने प्रियोग और जिस दूए परकार से जिन बच्चों इपर बाराव उच्किया था उनके पेरिंस को बच्चों को भी अफयार दर्ट जी और जो अद्यापकिस में वोड प्रिणाम एक इन पहले आ गया तो यह गोर्ट में किन करम सारे हो कि तिकी वह प्रिणाम पता है वोटेली भी हो गया वही परिणाम एक दिन पहले गोशित हो जाता है ख़र उनका किसे परदा होते हैं दिखिए मैं किसी का प्रांच जो आप उती है उसमें लूप हो लिए ते कि मैं मानता हूं कि कि ऑन एन एवरेज बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं और इवन एग्जमेनिशन सेंटर से ही एक अंदाजा लगता है कि कहां पर कितना परिणाम आता है तो ऑन एन एवरेज अपना किसी का गैस हो सकता है कि भी 80-90 के बीच में रहेगा वो इसको 85 चाप दे कुछ 90 परसंट अब से कभी भी कोई चीज लिक नहीं होती है यह मैं definite कह सकता हूं अगर लिक होती तो आप सब को पता लगता है कि हम इसे मोटिवेशन कहते हैं यह लेकिन यह बहुत सारे बच्चे हैं जो नहीं परफॉर्म करता है लेकिन डी मोटिवेशन कितनों का होता है और इसी पद्दिति राष्टर शिक्षा निती में यह कहते है वी शुट प्रमोट गुड़ एजपीशन थिंकिंग एजपीशन क्रिटिव एजपीशन और सिब्यसी ने भी इसी को लास्ट टाइम अगर ध्यानो उन्हों ने भी टॉपर्स पूरे इंडिया में कहीं डिक्लार नहीं कि तो हम रा और तरीके से पर्फॉमेंस में और रहल हम कुछ क्रिटेरिय डिकलार कर सकते हैं वो जो कमिटी घठित की जाएगी ऐसे प्रतिवान बच्चों को कुछ क्रिटिव कुछ इन्नोवेटिव जो करेंगे उनकी लिए हम रख सकते हैं तो इस तरह से लेकिन बोर्ड जो टॉपर् करेंगा इस तरह से क्योंकि इस पॉलिसी के तैट रास्ट शुक्षनिती के तैट हमने यह डिसिजन लिया है